durg जिले के सांसद और पाटन विधानसभा क्षेत्र से भाजपा प्रत्याशी विजय बघेल ने अपनी जीत को सुनिश्चित बताते हुए कहा कि पिछले कई दिनों से पाटन क्षेत्र की जनता से निरंतर वे संपर्क में हैं। जनता का लगातार उन्हें समर्थन मिल भी रहा है। केंद्र सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ पाटन क्षेत्र की जनता को मिला है। प्रदेश की कांग्रेस सरकार पर हमला करते हुए उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार ने विकास के नाम पर जनता के साथ केवल छलावा किया है। प्रदेश सरकार ने सभी वर्ग के लोगों को ठगने का काम किया है। विजय बघेल ने यह भी कहा कि पाटन क्षेत्र के युवाओं, बुजुर्गों, महिलाओं का समर्थन उन्हें लगातार मिल रहा है। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ग्रैंड ACN news पर। चुनावी समीकरण, चुनावी समीक्षा में हम यहाँ पहुँच चुके हैं सांसद विजय बघेल के निवास में और उन durg पाटन सभा से जो प्रत्याशी चुने गए हैं और उन्हें पाटन जो निवासी पाटन के लोगों को काफ़ी इनसे उम्मीदें हैं और बघेल वर्सेस बघेल में क्या इनकी भूमिका रहेगी और किन मुद्दों को लेकर चुनावी मैदान में है, उनसे जानेंगे। सर, सबसे पहले आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और मैं पाटन विधानसभा से आप प्रत्याशी हैं और आपका गृह ग्राम भी रहा हुआ है और आपके जो सामने में है राज्य के मुखिया हैं, किस तरह का आप वहाँ पर प्रयास कर रहे हैं अपना पैठ मजबूत करने के लिए?
देखिए, पाटन तो मेरा घर के समान ही है और एक पारिवारिक संबंध पाटन क्षेत्र की जनता के साथ मेरा है, हर सुख में दुख में, और उस रूप में भी मैं लोगों के बीच में हमेशा प्यार स्नेह पाता रहा हूँ। राजनीतिक दृष्टिकोण से भी उनका बहुत स्नेह, प्यार और सहयोग मिला है। आज उसी के बदौलत मैं एक सांसद के रूप में यहाँ बैठ के आपसे बात कर रहा हूँ और उन्हीं की कृपा है कि पार्टी ने मुझे वहाँ प्रत्याशी बनाया भारतीय जनता पार्टी से, और वर्तमान के कांग्रेस के सबसे बड़े चेहरे मुख्यमंत्री जी के साथ इस कंपटीशन में प्रत्याशी बनाया है। मगर पार्टी चुनाव लड़ती है, हमारे कर्मठ कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी के, हमारी बहनें, हमारे युवा साथी, हमारे बुजुर्ग सब पूरी तन्मयता से लगे हैं बिना डर भय के, और उसका प्रतिसाद भी मिल रहा है। जनता जनार्दन का भरपूर आशीर्वाद मिल रहा है और निश्चित रूप से हम वहाँ चुनाव में विजयश्री हासिल करेंगे।
भाजपा के chattisgarh के विधानसभा क्षेत्र के घोषणा पत्र समिति के आप संयोजक हैं, बताएंगे।
बहुत अच्छा घोषणा पत्र हमारा आएगा और हमारा घोषणा पत्र सच्चाई से आधारित होगा। कांग्रेस की तरह बकवास करने की आदत हमारी नहीं है। एक नेता कुछ बोल रहा है, दूसरा नेता कुछ बोल रहा है। अभी देखें ना कि इधर मुख्यमंत्री कुछ बोल रहे हैं कि कर्जा माफ़ करेंगे, साढ़े सत्रह लाख लोगों को आवास देंगे।
ये बनावटी बातें हमें नहीं आती, हम जो करते हैं वो धरातल पे दिखता है। एक तरफ यहाँ कृषि मंत्री चौबे जी बोल रहे हैं कि हम पहले तो छत्तीस सौ दे देंगे धान की कीमत, फिर अभी चार हज़ार बोले, ऐसा कुछ वीडियो वायरल हुआ है। कुछ भी बोले जा रहे हैं, इधर से दक्षिण से कुछ और, पूरब से कुछ और, टी एस सिंहदेव जी कुछ और बोल रहे हैं। मतलब इनमें एक रूपता नहीं है, बस लोगों को दिग्भ्रमित करना है, किसानों को परेशान करना है। किसान कर्ज माफ़ी के नाम से बड़े उतावले हो गए अभी, स्वाभाविक है। तो थोड़ा सा संयमित बरते और मैं निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र समिति के संयोजक होने के नाते मैं जनता जनार्दन से यही करूँगा कि जनता के हित में, कार्यकर्ता किसान भाइयों के हित में, महिलाओं के हित में, युवाओं के हित में बहुत अच्छा हम घोषणा पत्र ला रहे हैं, जिसे धरातल पर उतारेंगे।
राज्य के नागरिकों को किस तरह की सौगातें दी जाएँगी?
देखिए, राज्य में ये आते हैं, किसान हैं, महिला हैं, हमारे जो युवा हैं, व्यापारी हैं, उद्योगपति हैं, छोटे-छोटे फुटकर व्यापारी, ठेले कोमचों में बैठकर व्यापार करने वाले अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, साथ ही साथ पत्रकार बंधु भी हैं। तो व्यवस्था में जितने भी लोग जुड़े हैं और हर व्यक्ति ये चाहता है कि सरकार से कुछ न कुछ अपेक्षाएं सबकी रहती है, किसी की छोटी किसी की बड़ी। उन सब बातों को समाहित करके हम माननीय प्रधानमंत्री जी के जो सपने हैं, एक मूल मंत्र है कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, उस भाव को हम घोषणा पत्र में निश्चित रूप से लाएँगे और उसको धरातल पर उतारेंगे।
प्रधानमंत्री जी की आपने बात की, ऐसा सुनाई में आ रहा है, चर्चाओं में है कि उनका दौरा है आने वाले दिनों में। केंद्रीय मंत्रियों का दौरा क्या दर्शाता है? क्या असुरक्षित मान रहे हैं यहाँ पर जो भाजपा की जो रणनीति है उनके समीकरण को लेके?
नहीं, रूटीन है ये तो, सभी पार्टी के नेता आते हैं और नेताओं का फर्ज है आना, क्योंकि जनता जनार्दन का डायरेक्ट जुड़ाव उनका भी है और पार्टी की सेवा करना उनका भी कर्तव्य है। पार्टी के लिए जहाँ भी पार्टी लड़ रही है, संघर्ष कर रही है, वहाँ हमारे बड़े नेता आके हमें संबल प्रदान करें और जनता जनार्दन से मिले भेटे। जनता भी चाहती है कि हमने कभी मोदी जी को नज़दीक से देखा नहीं है, हमने किसी अमित शाह जी को, नड्डा जी को देखा नहीं है, हमने राजनाथ जी को देखा नहीं है। तो ये सौभाग्य मिलता है कि उनके चाहने वालों को कि उनके ही घर में आके उनके नज़दीक वो बैठ के उनसे एक चर्चा कर रहे हैं। तो ये बड़ी बात है। कांग्रेस में भी यही पैटर्न है, तो हर पार्टी का पैटर्न है।
राज्य के मुखिया अब के बार पचहत्तर पार का जो नारा बुलंद कर रहे हैं, वो क्या कितना कारगर साबित होगा? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने भी अपनी काफ़ी पैठ जमा लिया।
<laughs> देखिए क्या है, ये लोग शायद हमारा आंकड़ा बोल रहे हैं और इस बार दिखेगा वो।
जिस तरह वो लोग बड़ी बड़ी बात कर रहे हैं ना, हम लोग बड़ी बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन पूरे बहुमत के साथ हमारे विधायक जीत के आएंगे और हम लोग सरकार बनाएंगे।
कितना चुनौती मानते हैं आपके सामने में राज्य के मुखिया हैं?
चुनौती तो है भाई, बड़ा चेहरा है, बड़े पैसे वाले हैं, दो नंबर का बहुत पैसा है और पैसे का खेल शुरू हो गया है, तो चुनौती तो है और हर चुनाव चुनौती होता है। चूँकि मेरे सामने तो बड़े फिगर हैं, मगर जनता जनार्दन का आशीर्वाद मेरे साथ है, इसलिए हर चुनौती को हम लोग अवसर के रूप में बदलेंगे और जीत हासिल करेंगे।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर, अपने अल्प समय में हमें समय दिया।